ऐसा नाम जो पिछले कुछ दिनों से दिल्ली में खूब चर्चा में है, एफआईआर पर एफआईआर, एफआईआर का दौर चल रहा है। कई बार ऐसा देखने को भी मिल रहा है कि ये मामला जो है थोड़ा इमोशनल भी है, कई बार कहा जा रहा है कि ये पर्सनल मामला है। क्या है ये पूरा घटनाक्रम और क्यों इस पर इतनी सियासत भी शुरू हो चुकी है?
मुझे तो शर्म आ रही है। ऐसी घटना के बाद तो आम आदमी पार्टी के इवन arvindkejriwal तक को सभी नेताओं को पहले उसके घर जाना चाहिए था, उसको सामने लाना चाहिए था कि तुम्हारे साथ जो कुछ भी हुआ वो गलत हुआ है। ये ये महिलाओं के सम्मान और अपमान की बात तो अलग है, इससे बुरी दशा क्या हो सकती है किसी महिला की किसी के घर पर? अगर वो जो वर्ण विवरण कर रही है क्या वो सारे झूठे होंगे?
arvindkejriwal के घर में इस तरह की घटना घटी है तो arvindkejriwal को इसका तुरंत पत्रकार वार्ता लेके अपनी बाइट जरूर देना, क्लैरिटी करना चाहिए था कि जो भी हुआ है गलत हुआ है, दुर्भाग्यपूर्ण हुआ है।
क्लैरिटी बिल्कुल।
पॉलिटिकल बहुत बड़ा लॉन्ग टर्म इम्प्लीकेशन मुझे नहीं दिखाई दे रहा है, क्योंकि ये राजनीतिक मामला है भी नहीं। इसमें कुछ वजहें होंगी, पर्सनल वजहें हो सकती हैं, मुझे नहीं पता, लेकिन वो बहुत ज़्यादा नहीं, वो सब अपनी जगह ठीक है, वो सब अपनी जगह ठीक है, लेकिन राजनीतिक खेल में ये सारी चीज़ें हमने देखा है, खास करके इंडियन पॉलिटिक्स में ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा लास्ट नहीं करती हैं।
नहीं मैम, राज्यसभा की सांसद है और आपके साथ 20 सालों से जुड़ी हुई हैं। बिल्कुल।
आम आदमी पार्टी क्या कहती है, क्या बोलती है, कुछ भी, मतलब ये अनप्रिडिक्टेबल लोग हैं। इनका, इनको किस लेवल पे ये जाके राजनीति कर सकते हैं, सत्ता के लिए, कुर्सी के लिए किस लेवल तक जा सकते हैं, उसकी कोई सीमा नहीं है।
एक बात के लिए तारीफ करूंगा महिला, राष्ट्रीय महिला आयोग और दिल्ली पुलिस की, जिस तत्परता से उन्होंने इसका संज्ञान लिया है वो काबिल तारीफ है। यही तत्परता अगर उन्होंने मणिपुर में दिखाई होती राष्ट्रीय महिला आयोग ने, यही तत्परता अगर उन्होंने महिला पहलवानों वाले में दिल्ली पुलिस ने दिखाई होती कि सुप्रीम कोर्ट ने जाना पड़ता उनको एफआईआर के लिए, और महिला आयोग रेखा शर्मा जी उस पर भी रिएक्ट करती। यही तत्परता जो संदेश खाली में उन्होंने दिखाई, वो जरा जो बंगाल के गवर्नर पे जो आरोप लगा रही है महिला, उस पर भी कुछ दिखा लेती।
नमस्कार, स्वागत आप सभी का। आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा कार्यक्रम Khabro Ke Khiladi, जहां खबरों को गढ़ने वाले बहुत मजबूती से हर पक्ष, हर पहलू आपके सामने रखते हैं और आप उसे पसंद भी करते हैं। आज का विषय केजरीवाल, आम आदमी पार्टी और दिल्ली में चल रही हलचल से जुड़ा हुआ है। एक ऐसा नाम जो पिछले कुछ दिनों से दिल्ली में खूब चर्चा में है, एफआईआर पर एफआईआर, एफआईआर का दौर चल रहा है। कई बार ऐसा देखने को भी मिल रहा है कि ये मामला जो है थोड़ा इमोशनल भी है, कई बार कहा जा रहा है कि ये पर्सनल मामला है। क्या है ये पूरा घटनाक्रम और क्यों इस पर इतनी सियासत भी शुरू हो चुकी है, ये सब चर्चा करेंगे हम आज अपने कार्यक्रम में। हमारे तमाम मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, परिचय करा देती हूँ। पूर्णिमा जी हैं, अवधेश जी हैं, हमेशा से ये दोनों चेहरे आपको दिखाई पड़ते हैं हमारे कार्यक्रम में। अनुराग वर्मा जी हमारे साथ हैं, समीर चौगांवकर जी हैं और विनोद अग्निहोत्री सर हैं, अमर उजाला के सलाहकार संपादक, हमारे अभिभावक। शुरुआत करते हैं सबसे पहले आ, समीर जी से, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि थोड़ा आंकड़ों के जरिए आप तक बातें पहुंच जाएं शुरुआत में ही। समीर सर, अरविंद Kejriwal जेल से बेल पर बाहर आते हैं तो कहते हैं कि प्रधानमंत्री रिटायर होने वाले हैं और अमित शाह को आप लोग वोट दे रहे हो क्योंकि अगले साल वो पचहत्तर के हो जाएंगे तो वो रिटायर हो जाएंगे। ये सारी कहानी प्रॉपर चल रही होती है। इतने में एक एंट्री होती है आ, swati maliwal की। वो मामला इतना तूल पकड़ने लगता है कि अब arvindkejriwal को उस पर जवाब देते नहीं बन रहा है और कैंपेन पूरा जो कहा जा रहा था कि दिल्ली में आम आदमी पार्टी मजबूत हो जाएगी या arvindkejriwal के आने से इम्पैक्ट पड़ रहा है कार्यकर्ताओं पर, बाकी लोगों पर, ये पूरा मामला swati maliwal की तरफ मुड़ गया। कैसे देख रहे हैं इस पूरे घटनाक्रम को और क्या arvindkejriwal की किरकिरी इस पूरे मामले में दिखाई पड़ रही है?
देखिए, जब arvindkejriwal जेल से बाहर आए, उन्होंने जब कहा कि भारतीय जनता पार्टी के अंदर 75 साल का नियम है रिटायरमेंट का और प्रधानमंत्री रिटायरमेंट होंगे और अमित शाह को गद्दी सौंप देंगे, उन्होंने ये भी कहा कि योगी आदित्यनाथ को मुख्यमंत्री पद से 2-3 महीने के अंदर हटा देंगे। मुझे लग रहा है यह शिगुफा था जो arvindkejriwal बहुत दिनों से अंदर थे, तो उन्हें लग रहा था कि बाहर आके मैं कुछ ऐसा बोलूं जिससे पूरे देश के अंदर चर्चा हो और सारे विपक्ष के लोग उस बात को माने और मैं बता सकूं कि देखो मेरे अंदर रहते विपक्ष जो माहौल नहीं बना पाया, प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ और अमित शाह के खिलाफ मैंने वो माहौल चुनाव में बना दिया और मैं बड़ा नेता हूं।
चर्चा हो।
और उसका उन्होंने जिक्र भी किया कि बाद में उन्होंने 10 गारंटी दी कि मैं 5 गारंटी लेकर 10 गारंटी लेकर आ रहा हूं। अभी मैंने इंडिया गठबंधन से पूछा नहीं है इंडिया गठबंधन में, लेकिन मैं गारंटी देने वाला हूं अगर हमारी सरकार आती है तो। देखिए, भारतीय जनता पार्टी के ना संविधान में ऐसा लिखा है, ना भारतीय जनता पार्टी ने इस बात का कहीं से जिक्र करा है। यह बात शुरुआत कहाँ से हुई थी? 2014 में जब भारतीय जनता पार्टी की सत्ता केंद्र में पूर्ण बहुमत की बनी, अमित शाह जब राष्ट्रीय अध्यक्ष बने तो पहले राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में अमित शाह ने इस बात का जिक्र किया कि प्रधानमंत्री मोदी चाहते हैं कि जो 75 साल की उम्र पार कर चुके हैं वो नेता एक मार्गदर्शक की भूमिका में आए और युवा और योग्य लोगों के लिए जगह खा, खाली करने की तैयारी दर्शाए। ये कहीं नहीं कहा कि 75 पे आपको रिटायर होना पड़ेगा। और प्रधानमंत्री मोदी ने भी जब बैठक ली थी तो पहली बैठक के संगठन की बैठक में उन्होंने इस बात का जिक्र कर दिया था कि भाई टीम युवाओं को लेकर आना, बुजुर्ग लोग जो लंबे समय से राजनीति में सक्रिय है वो संगठन की जिम्मेदारी निभाए, सलाहकार की भूमिका निभाए और भारतीय जनता पार्टी और कैसे दूसरे राज्यों में मजबूत हो सकती है इस भूमिका के अंदर आए। तो मुझे लग रहा है कि उस बात को ये पकड़ लिया गया कि भाई नरेंद्र मोदी ने कह दिया कि 75 साल में रिटायर होना है, फिर आडवाणी का जिक्र किया जाता है इस चीज़ को लेकर। लेकिन आप देखिए 2014 से लेकर अगर 2023 तक के जितने अभी विधानसभा चुनाव है या लोकसभा चुनाव है, ऐसे कई नेता जो 75 साल के पार कर चुके थे उन्हें टिकट दिया गया, वो विधानसभा में भी जीते और लोकसभा भी दिया जा रहा है। येदियुरप्पा तो उदाहरण है कि भारतीय जनता पार्टी की सब सर्वोच्च बॉडी पार्लियामेंट्री बोर्ड के मेंबर 75 साल के होने के बाद भी हेमा मालिनी को टिकट दिया।
हेमा मालिनी को दे दिया मतलब।
बहुत लीडर्स ऐसे अगर नाम लिए जाएंगे, हाँ कृपा शंकर सिंह भी है।
कृपा शंकर सिंह, जगदम्बिका पाल,
तो इस तरह का ये क्राइटेरिया कहीं इस तरह से नहीं था, चूंकि 80 से बिल्कुल दिया, दिया गया था।
मध्य प्रदेश के चुनाव में अस्सी साल के लोग लड़े।
तो मुझे लग रहा है कि अरविंद केजरीवाल का शिवू का था और मुझे लगता है कि किसी भी पार्टी का एक तरीका होता है काम करने का, ये बताने का। रही बात swati maliwal की, तो मुझे लगता है ये निश्चित रूप से अरविंद केजरीवाल और आम आदमी पार्टी के लिए एक बहुत बड़ी चुनौती है और बहुत बड़ी झटका है उनके मतलब एस्टेब्लिशमेंट के लिए। देखिए, आपकी राज्यसभा की सांसद, अभी आपने राज्यसभा भेजा है, आपकी 20 साल से जुड़ी हुई कार्यकर्ता रही है, और मुख्यमंत्री आवास के अंदर अगर कहीं बाहर कुछ अगर मार्केट में हो कुछ होता है तो कहा जा सकता है, लेकिन मुख्यमंत्री के घर में रहते मुख्यमंत्री आवास में उसी पार्टी की राज्यसभा संसद के साथ मुख्यमंत्री का निजी सचिव मारपीट करता है, तो मुझे लग रहा है निश्चित रूप से इस बात को अरविंद केजरीवाल तो कहीं बचा बचाव नहीं कर सकते।
हम्म।
लेकिन मुझे लगता है कि जब तेरह मई की ये सुबह जब घटना हुई और नौ बजकर पैंतीस या चालीस मिनट पर जब swati maliwal ने पीसीआर पे फोन किया था, उसके बाद चौदह तारीख की शाम को संजय सिंह एक पत्रकार वार्ता में कहते हैं कि उसके साथ दुर्व्यवहार हुआ है।
मिलने गए।
न अरविंद केजरीवाल न तेरह तारीख को बोला, न चौदह को बोला, पंद्रह तारीख को भी उन्होंने इसका जिक्र नहीं किया। सोलह तारीख को लखनऊ के अंदर जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने संजय सिंह की तरफ माइक बढ़ा दिया, उसका जवाब नहीं दिया। मुझे लग रहा है जब अरविंद केजरीवाल के घर में इस तरह की घटना घटी है तो अरविंद केजरीवाल को इसका तुरंत पत्रकार वार्ता लेके अपनी बाइट जरूर देना, क्लियरिटी करना चाहिए था कि जो भी हुआ है गलत हुआ है, दुर्भाग्यपूर्ण हुआ है, हमने कार्रवाई की है।
क्लैरिटी करनी बिल्कुल। हम्म।
ये कहा गया कि कार्रवाई करेंगे, लेकिन bibhavkumar के ऊपर कोई कार्रवाई नहीं हुई। वो आप देख रहे हैं लगातार अरविंद केजरीवाल के साथ लखनऊ में भी गए थे, वो पंजाब के अंदर भी गए।
साथ दिखाई पड़ रहे
और मुझे लग रहा है ये पार्टी के चुनाव के मोड़ पर जब पच्चीस तारीख को दिल्ली में वोटिंग है, और सिर्फ वोटिंग की बात नहीं है, आम आदमी पार्टी की जो छवि, जिस दम पर आम आदमी पार्टी आई थी छवि पर, एक शराब घोटाले ने छवि को बहुत डैमेज करा है। उसके बाद swati maliwal का जो मामला हुआ, जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी इसको लेकर आक्रामक है, मुझे लग रहा है ये निश्चित रूप से मतलब हुआ और ये गलत है किसी भी महिला के साथ आप इस तरह करो। मुझे लगता है कि अगर swati maliwal के मामले पर भी अगर मतलब अरविंद केजरीवाल चुप रहे तो राजनीति जिस दल के साथ होता है वो उस मामले को लेके अपना मतलब दोहरा जो मापदंड होता है वो अपनाती है। बृजभूषण शरण सिंह का मामला आया था तो क्या किसी भारतीय जनता पार्टी के नेता ने उसको लेकर इतना मुखरता से बोला था कि नहीं बोला था? तो जब अपनी पार्टी के नेता के ऊपर इस तरीके मतलब महिलाओं के लेकर आरोप लगता है तो सारी पार्टियां उसके अंदर अपने आप को बचाने की कोशिश करती है, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी हो चाहे आम आदमी पार्टी हो। महिलाओं के सम्मान के लिए सारी पार्टियां इकट्ठे इकट्ठे आकर उसके हक में बोले या राजनीति में संभव नहीं है। भले ही सब पार्टियां कहते रही कि हमारा महिलाओं का सम्मान होता है, लेकिन जब उनके घर में आग लगती है तो सब अपने आप को उसमें बचाने की कोशिश करते हैं। मुझे लग रहा है ये दोहरा मापदंड किसी भी राजनीतिक दल को अपनाना नहीं चाहिए। महिलाओं का सम्मान होगा, होना चाहिए, और चाहे अपनी पार्टी में हो चाहे दूसरे पार्टी में हो, पार्टी को बताना चाहिए कि भाई वैसे भी राजनीति में महिलाएं आजकल कम आ, मतलब आने से बचती है, जिस तरीके का राजनीतिक माहौल रहा अब तो बहुत महिलाएं आने लगी है राजनीति के अंदर, लेकिन मुझे लगता है कि उनके लिए एक बेहतर और बहुत अच्छा माहौल तो राजनीतिक नेता दलों का कर्तव्य है कि महिलाओं के लिए एक अच्छा वातावरण दे, जिससे देश की महिलाएं राजनीति में, अब जब आप कह रहे हो कि दो हज़ार उनतीस के अंदर थर्टी थ्री परसेंट आप लागू करोगे महिला आरक्षण, तो इतनी बड़ी संख्या महिलाओं की लोकसभा में, विधानसभा के अंदर रहेगी, भारतीय जनता पार्टी के संगठन या दूसरे राजनीतिक दलों के संगठन में रहेगी। तो सभी राजनीतिक दलों का कर्तव्य है कि महिलाओं के लिए एक बहुत अच्छा वातावरण करे और किसी भी महिला के अगर कोई महिला आरोप लगाती है, किसी महिला के साथ गलत होता है, तो कोई भी राजनीतिक दल हो उसको महिलाओं के पक्ष में इस मामले को उठाना चाहिए, राजनीतिक एक तरफ रख देना चाहिए, मेरा ये मानना है।
थोड़ी परेशानी केजरीवाल को है इस समस्या में।
बिल्कुल।
अवधेश सर, हमारे यूपी में एक कहावत है या एक शब्द है कह लीजिए कि भौकाल बहुत टाइट है, इस टाइप से। अरविंद केजरीवाल जेल से निकले, हाथ हिलाते हुए पूरी मीडिया की सुर्खियों में रहे और बाहर निकलते ही जब पहला जो है भाषण दिया तो एकदम भौकाल टाइट के साथ कि प्रधानमंत्री जा रहे हैं, योगी को हटाया जा रहा है और आप अमित शाह को वोट कर रहे हैं। मामला पूरा ट्रैक पर था, पूरी तरह से चल रहा था, लेकिन swati maliwal की एंट्री ने सारा कुछ एक तरीके से कह लीजिए खराब कर दिया। अब क्या इनको अरविंद केजरीवाल को सामने फ्रंट पर आकर इसकी क्लैरिटी करनी चाहिए, चुनाव का मौसम है, या फिर जो बीजेपी हाथों हाथ ये मुद्दे उठा रही है और इस तरीके की बातें कह रही है कि आप महिला सम्मान की बात करते हो और बाकी चीजें करते हो, लेकिन आपके घर में इस तरीके की चीजें हो रही हैं, देख रहे हैं राजनीति का विषय होना चाहिए।
नहीं, देखिए, बीजेपी क्या कर रही है ये इस मा, इस मामले में बहुत ज़्यादा मायने नहीं रखता है। सच क्या है, क्या हुआ है, उस पर आम आदमी पार्टी की अभी तक क्या भूमिका है और जो आईएनडीआईए के गठबंधन है वो इस महिला के साथ इतने बड़े दुराचार पर क्या भूमिका निभा रहे हैं, ये मायने रखता है। पहले हमने संदेश खाली के मामले में देखा कि एक पार्टी आईएनडीआईए के संदेश खाली पर बोलने के लिए, एक ट्वीट करने के लिए लंबे समय तक तैयार नहीं थी, कोई भी उसके लिए सड़क पर नहीं उतरा, रेवन्ना पर जरूर उतर गए थे। इनके लिए ब्रजभूषण का मामला होता है लेकिन संदेश खाली नहीं होता है। एक लड़की साफ साफ कह रही है, उसने, आपने कहा ना कि बहुत अच्छा भौकाल टाइट था, मुझे नहीं मालूम भौकाल टाइट था कि नहीं था, <laughs> टाइट करने की कोशिश जरूर की गई थी। एक मुख्यमंत्री जिसको सशर्त छोड़ा गया जमानत पर, जिसको कहा गया कि आप किसी फाइल पर बगैर एलजी के उस पर साइन नहीं, एलजी की अनुमति के साइन नहीं करेंगे, आप ऑफिस नहीं जाएंगे, तो और आप, आप जो है इस मुकदमे के बारे में कुछ नहीं बोलेंगे, केवल अपना चुनाव प्रचार करेंगे। अब उसका भौकाल टाइट है तो, तो खैर फिर भौकाल की ही परिभाषा बदल जाएगी और टाइट की ही बदल जाएगी, फिर भौकाल ढीला क्या होगा। वो उस लड़की ने एक लाइन जो लिखा है कि भगवान सब देख रहा है, वो फैसला करेगा, इसी में सारी बातें निहित है। अगर वो swati maliwal कह रही है कि भैया उसने वो विभव आया मेरे पास और उसने जो है इस ढंग से हमारे शर्ट को खींचा कि शर्ट के हमारे बटन खुल गए, और उसके बाद उसने छाती पर मेरे को लात से मारा, पेट पर मारा है, और मैं कहती रही छोड़ो मेरा पीरियड चल रहा है, कि तू मेरी बात नहीं मानेगी पूरी हड्डी तोड़ दूंगा, ऐसी जगह गाड़ दूंगा तुमको पता भी नहीं चलेगा तू है क्या, तेरी औकात क्या है।
इस प्रकार की उसने एफआईआर में भी किया है, उसने लिखा भी है।
अब इसमें एक चीज और ऐड कर दूं, विभव ने सेम क्रॉस एफआईआर की है ये कहते हुए कि उसने मेरे तरफ उंगली दिखा के कहा कि तुझे तो मैं देख लूंगी और तेरी औकात तुझे दिखा दूंगी।
नहीं नहीं वो नहीं नहीं ये तो देखिए, ये तो एक रणनीति होती है कि अगर अगर इसने कुछ किया होगा तो उसने उत्तर तो दिया होगा, इसमें तो कोई दो मत नहीं है। आप किसी को गाली देंगे, मारने जाएंगे तो वो तो हुई होगी, इसमें नहीं है। लेकिन उसकी परिणति क्या हुई है, वहां से 112 नंबर को किसने फोन किया है, वहां से परेशान अवस्था में कौन निकली है, किसको ऑटो पर चढ़ के जाना पड़ा है, कौन पुलिस तक गई है, फिर वहां से कौन वापस आई है, किसका मेडिकल एग्जामिनेशन हुआ है, 164 में किसका बयान हुआ है। swati maliwal को झूठी साबित कर दीजिए। आज तक आपके लिए महत्वपूर्ण थी, आपने महिला आयोग का, आप एनजीओ में आपके साथ थी, उसने कहा भी तो है कि 20 साल से मैं साथ हूं, तो मैं भाजपा की एजेंट हो गई। और आज जो लोग हैं, मुझे तो शर्म आ रही है ऐसी घटना के बाद तो आम आदमी पार्टी के इवन arvindkejriwal तक को सभी नेताओं को पहले उसके घर जाना चाहिए था, उसको सामने लाना चाहिए था कि तुम्हारे साथ जो कुछ भी हुआ वो गलत हुआ है। ये ये महिलाओं के सम्मान और अपमान की बात तो अलग है, इससे बुरी दशा क्या हो सकती है किसी महिला की किसी के घर पर। अगर वो जो वर्ण विवरण कर रही है, क्या वो सारे झूठे होंगे? बिल्कुल झूठ आरोप लगा रही होगी, उसमें सच होगी। अगर उसका 60% भी सच मान लेते हैं तो इससे शर्मनाक क्या होगा किसी मुख्यमंत्री के घर पर। एक आपकी पार्टी की इतनी बड़ी नेता है, इसका मतलब उस पार्टी में किसी की कोई हैसियत नहीं है। मैंने arvindkejriwal जी का पीए किसी को भी क्या कुछ कर सकता है? लोग बताते रहते हैं कि arvindkejriwal के यहाँ तो गालियां सुननी पड़ती है हमको, वो तो प्रमाणित हो रहा है। आप कई एमएलए से बात करिए, उस प्रकार से करते रहते हैं। तो ये जो घटना हुई है, इसने केवल इतना ही नहीं बताया है कि ये द्रौपदी की चीर हरण में जिस ढंग से धृतराष्ट्र के दरबार में सबने अपने आंखें बंद कर ली थी और उसको दृष्टिगत सहमति मानी गई थी, संपूर्ण आईएनडीआईए में कोई इसका विरोध करने के लिए तैयार नहीं है। डूब मरने की बात है नेताओं के लिए। इससे ज्यादा शर्म का कोई विषय नहीं है कि आप एक बयान नहीं देते हैं। लखनऊ में अखिलेश यादव जी साथ बैठे हुए हैं कि उस लड़की ने अगर जो बोला है वो सच है तो इसकी मैं निंदा करता हूं, इसकी ठीक से जांच होनी चाहिए, इस पर मजिस्ट्रेट जांच हो, कोई तो मांग होनी चाहिए। किसी एक नेता का कोई ट्वीट नहीं है और आप भाजपा और आम आदमी पार्टी बता रहे हैं। अरे भाजपा तो विरोध, भाजपा को क्या विरोध नहीं करना चाहिए? क्या इस पर कोई बयान नहीं देना चाहिए कि पॉलिट और पॉलिटिक्स का मामला अगर ऐसी घटनाएं नहीं होंगी तो लोकतंत्र में पॉलिटिक्स है किस चीज के लिए? तो ये दो घटनाएं बता रही हैं, संदेश खाली और swati maliwal, कि महिलाओं की बात करने वाला पूरा आईएनडीआईए का एक एक घटक, जिसमें एक महिला मुख्यमंत्री भी है अपनी जगह, और सारे इतने बड़े बड़े नेता हैं। आतिशी का बयान देखिए कि भाजपा को जो है arvindkejriwal का बाहर निकलना शोभा ये नहीं दे रहा है, भाजपा ने swati maliwal को फिट कर दिया वहां। ये सब शर्मनाक स्थिति है।
देश इसको देख रहा है, इसका फैसला निश्चित रूप से जनता करेगी। swati maliwal अच्छी हैं, बुरी हैं, उन्होंने क्या किया है, बगैर कारण के कोई घटना नहीं हो सकती है। कारण तो वही बताया जा रहा है कि उसको राज्यसभा से त्याग पत्र देने के लिए कहा गया, क्योंकि आपकी सेटिंग थी। जो सारे मीडिया की खबर तो गलत नहीं, एक एक अखबार ने इस पर खबर लिखा है। जो लोग लोकल आम आदमी पार्टी कवर करते हैं, सभी अखबारों ने इस खबर को लिखा है कि अभिषेक मनु सिंघवी से यह तय था कि आपको राज्यसभा में भेजेंगे।
बाहर कराइए और हम राज ठीक,
swati maliwal को जो है त्याग पत्र देने के लिए कहा जा रहा था, वो त्याग पत्र नहीं दे रही थी, वो मुख्यमंत्री से बात करने आई थी, उसी में बकझक हुआ होगा। तो आपके पास एक ही महिला है ग्यारह राज्यसभा सांसद में, उसी से आप त्याग पत्र भी दिलवाना चाहते हैं, तो ये लोग महिलाओं की बात करेंगे, वहां लात घूसा सब चल गया है और क्या क्या हो रहा है इस, इस देश में। किसी महिला का शर्ट खुल गया, इससे शर्मनाक स्थिति क्या हो सकती है? पीरियड में कोई महिला है, उसके साथ मार पिटाई हो रही है और इस पर बात हो रहा है कि महिला का अपमान सम्मान, ये महिला का अपमान सम्मान है। ये इशू देश के लिए इशू होना चाहिए, देश को राजनीति से परे उठ के इस पर खड़ा होना चाहिए। swati maliwal का जो पक्ष है, महिलाओं का पक्ष सबसे पहले सुना जाता है, उसको, उसको उसकी बात सुनी जानी चाहिए, बाकी न्यायालय फैसला करेगा। लेकिन कम से कम मैं अभी भी अपील करता हूं कि आईएनडीआईए के नेताओं को कम से कम इस विषय पर अपना स्टैंड आकर क्लियर करना चाहिए।
बिल्कुल, जिस तरीके से अवधेश जी कह रहे हैं मैम, महिलाओं के मुद्दों पर भी मुझे लगता है कि इस बार जो है मामला थोड़ा सा सहमति वाला होगा अवधेश जी से। आप फिर भी मैं चाहूंगी कि आप अपनी बात रखें कि जो इस पर जिस तरीके की सियासत इस वक्त दिखाई पड़ रही है, 25 तारीख को दिल्ली में वोटिंग है, केजरीवाल निकले तो बहुत लाव लश्कर की बात हो रही थी कि अब जो है कार्यकर्ता मजबूत होंगे, एक मैसेज जाएगा, दिल्ली पंजाब में उसका इम्पैक्ट होगा, बट पूरा जो मामला है वो swati maliwal के आसपास हो गया। आप केजरीवाल का जवाब देते नहीं बन रहा है, जैसा कि अभी अवधेश जी भी कह रहे थे कि इस पर फ्रंट पर आकर बात करनी चाहिए कि हाँ ये ये इस तरीके का मामला था, अगर है तो वो निंदनीय है, मैं इसकी निंदा करता हूँ। क्या आपको लगता है कि ये मामला पूरी तरह से राजनीतिक हो गया?
देखिए प्रतीक्षा, महिलाओं के ऊपर इस तरह का फिजिकल टॉर्चर तो किसी भी तरह से एक सभ्य समाज में बर्दाश्त नहीं किया जा सकता है और उसकी तो जितनी भी भर्त्सना की जाए कम है, और जिसने भी किया है उसके खिलाफ तुरंत इमीडिएट कार्रवाई होनी ही चाहिए थी। उस पर हमें जजमेंटल इसलिए भी नहीं होना चाहिए कि हम बहुत सारी चीज़ें नहीं जानते हैं, मतलब क्या सिचुएशन रही कि इस तरह की नौबत आ गई हमें नहीं पता है, इसलिए हम किसी एक को बिल्कुल कंडेम कर दें और दूसरे को बिल्कुल ही निर्दोष बता दें, ये भी उचित नहीं है। बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि बैकग्राउंड में है जो हमें नहीं पता है, अवधेश जी को मालूम होंगी, मुझे उतनी जानकारी अंदर की नहीं है, लेकिन जो घटना हुई है वो निंदनीय है, इसमें कोई दो मत नहीं है। जहाँ तक केजरीवाल जी के जेल से आने के बाद एक माहौल बनाने की बात थी, फिर इस मामले की वजह से सारा अटेंशन डिफ्लेक्ट हो गया। ज़रूर सही है कि अटेंशन डिफ्लेक्ट हो गया है फॉर द टाइम बीइंग, लेकिन इसका बहुत ज़्यादा राजनीतिक प्रचार या बहुत ज़्यादा उसको राजनीतिक मसला नहीं बनाना चाहिए और मुझे नहीं लगता है कि बनेगा भी।
फ़ायदा नुकसान, फ़ायदा नुकसान मसला नहीं।
हाँ, नुकसान थोड़ा, नुकसान इस सेंस में हुआ कि एक आध दो दिन ये मीडिया में बहुत ज़ोर शोर से चलेगा और जो चर्चा बहुत ज़ोर शोर से केजरीवाल जब आए तो शुरू हो गई थी कि बिल्कुल प्रधानमंत्री जी को हटाने के लिए मैं जेल से आया हूँ और अब ये सारा कुछ देश के लिए मैं काम करूँगा, वो ज़रूर कुछ दिन के लिए डिफ्लेक्ट हो गया है उधर से। और केजरीवाल जी के बारे में एक लग रहा है कि एक बहुत पुरानी कहावत है, आपने कहावत एक कही थी कि भौकाल टाइट है, तो एक दूसरी कहावत भी है, सर मुड़ाते ही ओले पड़े। पहले बहुत लंबा टाइम बेचारे जेल में रहे, उसके बाद निकलते ही जैसे ही उन्होंने शुरू किया ताल ठोकना तो ये मसला हो गया। अब इस मसले की वजह से कुछ दिनों तक तो उनको जवाब देते नहीं बनेगा, पब्लिक में उतनी ज़्यादा मजबूती के साथ वो दो दिन से हम देख रहे हैं कुछ बोल भी नहीं पा रहे हैं, तो कुछ दिनों के लिए तो उनको सन्नाटा सूंघ जरूर गया है और इसका उनको हो सकता है फौरी नुकसान हो जाए, बट पॉलिटिकल बहुत बड़ा लॉन्ग टर्म इम्प्लीकेशन मुझे नहीं दिखाई दे रहा है, क्योंकि ये राजनीतिक मामला है भी नहीं। इसमें कुछ वजहें होंगी, पर्सनल वजहें हो सकती हैं, मुझे नहीं पता, लेकिन वो बहुत ज़्यादा नहीं, वो सब अपनी जगह ठीक है, वो सब अपनी जगह ठीक है, लेकिन राजनीतिक खेल में ये सारी चीज़ें हमने देखा है, खास करके इंडियन पॉलिटिक्स में ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा लास्ट नहीं करती हैं।
नहीं मैम, राज्यसभा की सांसद है और आपके साथ 20 सालों से जुड़ी हुई है, बिल्कुल।
अगर करती होती तो बहुत सारे नेता हमारे हैं और बहुत सारे नेता थे बड़े स्टेचर वाले जिनके की पर्सनल लाइफ में बहुत कुछ होता रहता था, वो कभी मसला बनता नहीं था, मुद्दा नहीं बनता था और उसकी वजह से उनको कोई नुकसान भी नहीं होता था। नाम नहीं लेना चाहिए इन सब बातों में, लेकिन बड़े-बड़े नामी लोग पर्सनल लाइफ में कुछ थे और उनकी पब्लिक लाइफ दूसरी ही थी बिल्कुल, तो ये टिकती नहीं है चीज़ें हमारे यहाँ राजनीति में।
वोटर्स पे कोई खास असर नहीं दिखाई पड़ेगा इस पूरे मुद्दे।
वोटर्स पे ज़्यादा असर नहीं दिखता है।
ठीक है।
मतलब महिलाएं लात घूसने से पिटा जाए, राज्यसभा की सांसद, उसका बटन खुल जाए, उसका कोई असर नहीं होगा राजनीति पर। तो ऐसी राजनीति शर्मनाक है।
है, बिल्कुल बिल्कुल अग्री करती हूँ,
नहीं अवधेश सर, मैम सहमत है आपसे, पूर्णिमा मैम आपसे 80 परसेंट बात पर
बिल्कुल सहमत।
नहीं नहीं, लेकिन इन्होंने ये कहा ना कि अवधेश जी को अंदर का बात पता है, मुझे पता नहीं है, जब तक पूरी बात ना हो जाए उस पर टिप्पणी कैसे की जाए।
सहमत थी।
अरे क्या हंड्रेड परसेंट झूठ हो महिला बोल रही है बाहर निकल के? जो पूर्णिमा जी का बयान है, ये महिला है, महिलाओं के साथ खड़ी होती है, ये, ये मतलब पत्रकार है, मैं कोई इस, ये टिप्पणी करने का विषय है कि, कि, कि वो, वो पूरा क्या झूठ बोल रही है वो, उसको लात का कि गाड़ दूंगा, ये सब क्या बनावटी बात है?
नहीं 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 उस उस बात से वो सहमत
अरे भाई बहस हुई होगी, वो भी नेत्री है, महिला क्या पुरुष से बहस नहीं कर सकती है?
ये
अगर जाके कहा गया उसने बहस की होगी, दोनों में तूतू मैं में भी हुई होगी, हो सकता है धक्का मुक्की भी हुई होगी, लेकिन जो घटनाक्रम सामने आ रहा है, मैं तो कर रहा हूं पचास साठ परसेंट अगर सही है।
नहीं नहीं वो तो वो कही रही है कि वो निंदनीय घटना है, वो नहीं होनी चाहिए, वो वो कह रही वो हाँ, वो कार्रवाई करनी चाहिए, वो, वो बोल रही है।
वो तो कह दिया कार्रवाई की, नहीं नहीं भी कहा कार्रवाई करनी चाहिए तुरंत।
नहीं, अवधेश जी का कंसर्न देख के मुझे बहुत अच्छा लगा। महिलाओं के इश्यूज पे इतने सेंसिटिव हैं, ये देख के अच्छा लगा।
नहीं, लेकिन आप तो ये कह रही हैं ना कि एक जब तक पूरी बात सामने ना आ जाए,
सर,
आगे बढ़ने
पूरी बात सामने ना आ जाए तब तक जो है उस पर वो नहीं हो सकती, अंतिम निष्कर्ष नहीं दिया जा सकता।
प्रज्वल रेवन्ना की बात होती है, ब्रजभूषण की बात होती है, तो हम जो है इस मुद्दे को इतना बढ़ाते चढ़ाते नहीं है, जो कि आम आदमी पार्टी की तरफ से तमाम कार्यकर्ता कह रहे हैं। और आतिशी भी जब बैठी तो उन्होंने यही कहा कि प्रज्वल रेवन्ना की बात हो गई, ब्रजभूषण की बात हो गई, तब कोई चर्चा नहीं आती, और एक महिला निकल कर आती है जो कि बीजेपी की एजेंट है, एजेंट बन चुकी है, वो इस तरीके की बातें कह रही है, तो उसको बीजेपी के नेता ऐसे उछाल रहे हैं। कैसे देख रहे हैं, क्या ये सियासत का मुद्दा है या इस मामले को अब पूरा दिल्ली चुनाव, लोकसभा चुनाव, वोटिंग परसेंटेज, इन सब पर इंपैक्ट करते हुए आप देख रहे हैं?
देखिए प्रतीक्षा, भारतीय राजनीति के साथ एक बड़ी विडंबना थी कि भारतीय राजनीति में बहुत गंदगी रही है शुरू से, ये हम सबको पता है, सबको सब लोग मान लेंगे। लेकिन जिस दिन से, आज से 10-12 साल पहले, जब से आम आदमी पार्टी इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में आई, वो एक्टिव राजनीति में आई, वो आंदोलन से निकल के जब राजनीति में आई, तो भारतीय राजनीति ने गिरावट का एक नया आयाम देखा। उन्होंने गिरावट को एक नए लेवल पे पहुंचा दिया। तो उस दृष्टिकोण से आम आदमी पार्टी क्या कहती है, क्या बोलती है, कुछ भी मतलब ये अनप्रिडिक्टेबल लोग हैं। इनका, इनको किस लेवल पे ये जाके राजनीति कर सकते हैं, सत्ता के लिए, कुर्सी के लिए किस लेवल तक जा सकते हैं, उसकी कोई सीमा नहीं है। तो हम आप बैठ के जो डिस्कशन कर रहे हैं और हम अपने हिसाब से हंड्रेड परसेंट ज्यादा सोच रहे हो, वो उससे भी आगे सोच के बैठे होंगे कि हमें अगली बार इतना नीचे गिरना है। आप जब बात हो रही है swati maliwal की, आप उसको रेवन्ना से जोड़ दो, आप अपनी बात का जवाब दो ना भाई। एक क्या राज्यसभा सांसद के साथ चुनाव से एन दस दिन पंद्रह दिन पहले या चुनाव के दौर में उसके साथ मारपीट हो रही है, आप उसका जवाब दो। उसका जवाब आप नहीं दे रहे हो। क्यों नहीं दे रहे हो? क्योंकि आपको पता है आप गलत हो। अच्छा, गलत का भी पैमाना ये हम आ, आप कह रहे हैं, उनके हिसाब से गलत का पैमाना शायद ये नहीं होगा, उनके हिसाब से ये सही होगा कि ये इस्तीफा नहीं दे रही तो अब इसकी पिटाई करें। तो और साथ swati maliwal इनकी बहुत पुराने नेता हैं, कार्यकर्ता हैं इनके, ये शायद अन्ना के ज़माने से और
जो अन्ना के जमाने से जो
नहीं, अन्ना के जमाने में नहीं थी, उसके बाद आई हैं।
आ, उस और swati maliwal कुमार विश्वास के बाद दूसरी ऐसे नेता हैं जो arvindkejriwal को सरजी या सर और ना कह के सीधे नाम लेती है, अरविंद नाम से बुलाती है।
मैंने उन्हें शुरू से कवर किया है सारा, उस समय नहीं थी वो।
तो वो जो लेवल ऑफ क्लोजनेस है वो इस लेवल की है। उनके साथ अगर ये हो रहा है तो इस पार्टी में बाकी नेताओं के आत्मसम्मान की या सुरक्षा की क्या गारंटी, वो नहीं कहा जा सकता। अच्छा, एक चीज प्रतीक्षा और भी मैं जो मेरा अपना अनुभव से मैं कहता हूं कि जो चीज़ जैसे खड़ी होती, जिस तरह से ये राजनीतिक पार्टी, मतलब जिस समय ये पार्टी बनी थी तो कैंडिडेट ढूंढे जा रहे थे, पद पे बिठाने के लिए लोग ढूंढे जा रहे थे, जिस तरह से ये पार्टी बनी उसी तरह से कहीं ये अपने धराशाही ना हो जाए, ये थोड़ा सा देखना पड़ेगा कि अगले विधानसभा या लोकसभा में इसी में पता लग जाएगा, क्योंकि ये सिर्फ एक मार पिटाई वाला, ये इंडिविजुअल विभव वर्सेस swati maliwal का मामला नहीं है।
धराशायी।
ऐसे बहुत सारे नेता होंगे जो खून का घूंट पी के पार्टी में होंगे सिर्फ पद की वजह से कि हम पद की लालच में हम अपने आत्मसम्मान के साथ समझौता कर रहे हैं, चुप बैठे हैं। इस केस के बाद हो सकता है कि बहुत सारी आवाजें उठने लगें, विद्रोह के, विरोध के स्वर मुखर हो जाएं।
चलिए मैं अब लास्ट कमेंट सर का समाप्त। सर सबसे पहले तो जो मैंने अवधेश जी से पूछा था कि क्या वो केजरीवाल का जो पूरा इम्पैक्ट था, जो पूरा प्रभाव था जेल से निकलते ही कहा जा रहा था कि 25 मई को दिल्ली पंजाब जो जो चुनाव का जो इलाके हैं वहां सब असर दिखेगा, वो थोड़ा सा धूमिल हुआ। और दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात कि, आ, आ, कि एक तरीके से नैतिकता की बात तो सभी राजनीतिक दल कर ही रहे हैं लगातार, लेकिन चाहे वो प्रज्वल हो, चाहे बृजभूषण हो, चाहे swati maliwal के विभव हो, तो वो सारे मामले जो हैं वो एक प्लेटफॉर्म पर आके फिर सारी पार्टियां एक जैसी।
देखिए, निश्चित रूप से ये मुद्दा केजरीवाल को हॉन्ट तो करेगा, और आपने सही कहा कि जब वो आए थे तो ये लग रहा था कि भाई अरविंद केजरीवाल आए हैं, चूंकि प्रचार में वो दक्ष हैं, वो भाजपा को भाजपा की भाषा में जवाब देना जानते हैं, और उन्होंने शुरू भी कर दिया था। जो प्रधानमंत्री वाला मामला जो बोला उन्होंने, तो एक तरह से घेर दिया था।
अब वो प्रधानमंत्री और सबका जी
और भले अवधेश जी उसे गंभीरता से न ले, या मैं गंभीरता से न लूँ, या अनुराग भाई न ले, या पूर्णिमा जी न ले, लेकिन भाजपा ने गंभीरता से लिया था। तुरंत अमित शाह जी ने उस पर रिस्पॉन्ड किया, नड्डा जी ने किया, राजनाथ सिंह ने किया, सारे बड़े नेताओं ने, पूरी बीजेपी ने किया था, सबने गंभीरता से लिया था।
सारे बड़े नेता आ गए, सभी सभी बड़े नेता
और लेकिन <coughs> एक और दिलचस्प बात है इस विषय में कि दो बातें कही थी उन्होंने। एक तो प्रधानमंत्री जी रिटायर हो जाएंगे 2025 में और अमित शाह जी को बना देगी बीजेपी। एक तो एक दूसरा उनका था योगी जी को जो है हटा देंगे दो महीने के अंदर।
हटा देंगे।
तो इसका जवाब किसी ने नहीं दिया। भाजपा की तरफ से कभी नहीं आया कि योगी जी को नहीं हटाया जाएगा, आज तक नहीं आया है।
<laughs>
और ये बात अरविंद केजरीवाल लखनऊ में कही है। योगी जी ने जरूर इस पर अपना रिस्पॉन्ड किया लखनऊ में जब वो बोले। मोदी जी ने तारीफ कर दी योगी जी की कि योगी जी के शासन में बहुत अच्छा चल रहा है, और ये तारीफ,
सर इस वाले एंगल पे आप थोड़ा सा रहिएगा, अब मैं बात केजरीवाल पे चाहूंगी आपसे।
क्योंकि तारीफ तो तारीफ तारीफ तो खट्टर जी की भी की थी मोदी जी ने उसके पहले, तो तारीफ तो यही मैं कह रहा हूं कि ये अरविंद केजरीवाल ने फंसाया था।
जी।
लेकिन जब swati maliwal का मामला आ गया तो निश्चित रूप से अरविंद केजरीवाल को बचाव की मुद्रा में है। और ये मुद्दा ऐसा है क्योंकि महिला सुरक्षा, महिला सम्मान से जुड़ा हुआ है, और swati maliwal राज्यसभा की सांसद हैं, महिला आयोग, दिल्ली महिला आयोग के अध्यक्ष रही हैं, आम आदमी पार्टी की एक प्रखर मुखर नेत्री हैं, अभी तक हैं, अभी तक इस्तीफा तो नहीं दिया उन्होंने पार्टी से, और उनके साथ मुख्यमंत्री आवास में एक घटना हुई, तो निश्चित रूप से निंदनीय भी है, दंडनीय भी है, शर्मनीय शर्मनाक भी है। इसको तो कोई किसी तरह से जस्टिफाई कर ही नहीं सकता। लेकिन हाँ, ये जरूर है कि जो एक दूसरा वीडियो भी आया जिसमें swati maliwal डांटती हुई दिखाई पड़ रही हैं, कथित रूप से जो उन्होंने
तो मैं देख लूंगी,
उन्होंने कहा, क्या नाम है इनका, आतिशी मार्लेना जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, वो एक जांच का विषय है। वो जब जांच होगी तो उसमें वो भी सामने आएगा, उन्होंने भी क्रॉस एफ I R कराई, ये सब कानूनी दांव पेच होते हैं। लेकिन राजनीतिक रूप से ये निश्चित रूप से ये मुद्दा arvindkejriwal, आम आदमी पार्टी और इंडिया गठबंधन के लिए दिक्कत पैदा करने वाला है, इसमें मुझे कोई कहने में गुरेज नहीं है। लेकिन मैं एक बात के लिए तारीफ करूंगा महिला, राष्ट्रीय महिला आयोग और दिल्ली पुलिस की, जिस तत्परता से उन्होंने इसका संज्ञान लिया है वो काबिल तारीफ है। यही तत्परता अगर उन्होंने मणिपुर में दिखाई होती राष्ट्रीय महिला आयोग ने, यही तत्परता अगर उन्होंने महिला पहलवानों वाले में दिल्ली पुलिस ने दिखाई होती कि सुप्रीम कोर्ट ने जाना पड़ता उनको एफआईआर के लिए, और महिला आयोग रेखा शर्मा जी उस पर भी रिएक्ट करती, यही तत्परता जो संदेश खाली में उन्होंने दिखाई, वो जरा जो बंगाल के गवर्नर पे जो आरोप लगा रही है महिला, उस पर भी कुछ दिखा लेती, वो भी तो महिला सम्मान का मामला है। मुझे मुझे मतलब कोई गुरेज नहीं है, ठीक है, उनको इम्यूनिटी है राज्यपाल महोदय को, उन्होंने पुलिस का प्रवेश वर्जित कर दिया है, वो भी जांच का विषय है, लेकिन महिला आयोग को तो संज्ञान लेना चाहिए ना, क्योंकि उस महिला ने शिकायत की, एफआईआर की है, उस पर हमारे अवधेश भी नहीं बोले। वैसे तो महिला सुरक्षा की सम्मान की बहुत बात की इन्होंने, इंडी गठबंधन को कटघरे में खड़ा कर दिया। हमें तो इंडिया को, इंडिया गठबंधन को भी, इंडिया को भी कट सबको खड़ा खड़ा करना चाहिए महिला सम्मान पे। हमें सेलेक्टिव नहीं होना चाहिए। हम क्यों सेलेक्टिव हों? नेता हो सेलेक्टिव, पार्टियां हो सेलेक्टिव, वो अपनी कमी, हम तो हमारे लिए तो मणिपुर, swati maliwal, महिला पहलवान, संदेश खाली, सब सारी महिलाएं जहां जिनके साथ, मुझे वो निर्भया कांड याद आता है जब पूरा देश एक साथ खड़ा हो गया था, कम से कम उस वक्त लगा था कि हाँ देश में एक कोई चेतना है।
सब एक
और उस समय की तत्कालीन सरकार ने जब उस मामले को जितनी तत्परता से हैंडल किया सकता किया था, 24 घंटे में अंदर अपराधी गिरफ्तार हुए थे, उस बच्ची को इलाज के लिए जितनी व्यवस्था हो सकती थी, प्रधानमंत्री से लेकर मुख्यमंत्री दिल्ली के सब एयरपोर्ट पर आधी रात को खड़े थे, संवेदनशील, उसके बावजूद उस सरकार को माफ नहीं किया गया और निर्भया कांड का, का, का नतीजा भुगतना पड़ा कांग्रेस पार्टी को दिल्ली प्रदेश के चुनाव में, दिल्ली के चुनाव में और 2014 के चुनाव में। तो ये संवेदनशीलता गायब हो गई देश में। संदेश खाली होगी तो बीजेपी बोलेगी, बाकी चुप रहेंगे। मणिपुर होगा तो बीजेपी चुप रहेगी, बाकी बोलेंगे। अब swati maliwal होगा तो बीजेपी बोलेगी, बाकी चुप रहेंगे।
हमाम में सब नंगे।
हैं, अब महिला पहलवान होगा तो दूसरे बोलेंगे, बीजेपी चुप रहेगी। ये जो दोहरा मानदंड है राजनीतिक दलों का, कम से कम हम पत्रकारों को इस मानदंड से बचना चाहिए। हमें हर मामले में अपनी राय निष्पक्ष और निष्प्रभ रखनी चाहिए, कोई भी हो, कहीं भी हो। अगर महिला सम्मान पर देखिए, ये इस देश में जब भगवान इस धरती पर थे तब एक महिला का चीरहरण हुआ था दरबार में, जब स्वयं परमपिता परमेश्वर वासुदेव नारायण इस धरती पर थे और उन्होंने बचाया था। तो इस देश में महिलाओं के प्रति तो ये कोई आची घटना नहीं है, लेकिन उसका फिर परिणाम भी भुगतना पड़ा था। महाभारत हुआ और वो सारे लोग जो है उस महाभारत में मारे गए। तो ये ध्यान रखना चाहिए कि बातें सब महिला सम्मान की बड़ी बड़ी करते हैं, आप तैंतीस परसेंट आरक्षण दे रहे हैं, नेताओं के भाषण सुनिए, संसद में सुनिए, सबके सुनिए, लेकिन जब महिला सम्मान का मुद्दा आता है तो आप सेलेक्टिव हो जाते हैं। तब आपके लिए ये अरे हमारी पार्टी के लोग इसमें शामिल हैं तो चुप रहो, हमारी हमारा, हमारा इसका राजनीतिक नुकसान होगा। फिर मुझे कहना पड़ता है फिर ब्रजभूषण शरण सिंह के सामने क्यों आप झुक रहे हैं, क्यों? तो कुल मिलाकर के अब जब चढ़ा दिया जाता है खीरी में किसानों पर कार और मरते हैं किसान, उस मंत्री का विभाग तक नहीं बदला जाता, छोड़ दीजिए आप हटाना। और कहा तो एक मंत्री का इस्तीफा सिर्फ इसलिए हो गया था कि उसने सीबीआई डायरेक्टर को बुलाया, खाली वो एफिडेविट देख लिया था, जबकि उनको अधिकार था कानून मंत्री के रूप में देखने का। तो वो ये सोचना चाहिए लोगों को कि हमारी संवेदनशीलता कहाँ है।
दोहरा दोहरा मान।
हम मुद्दों पर बट जाते हैं, इन सब घटनाओं का चर्चा हो जाती है, लेकिन वोटिंग पैटर्न पर असर नहीं पड़ता।
हाँ, मैं यही छोटी सी टिप्पणी चाहूंगी कि 25 मई को वोटिंग है।
ये बहुत बड़ी समस्या है।
क्या जैसे भारतीय वोटर्स के लिए कहा जाता है कि बड़ा भुलक्कड़ होते हैं, हालांकि ये थोड़ा सा कहना ठीक नहीं है, लेकिन क्या इतना समय है कि 17-18 तारीख के बाद 25 को वोटिंग है और उसका असर नहीं होगा? आप कैसे देख रहे
नहीं देखिए, जो संवेदनशील लोग हैं उन पर तो असर पड़ेगा निश्चित रूप से, लेकिन जो फिक्स वोटर होता है ना, उस पर असर कहाँ पड़ता है? तमाम सारे ऐसे नेता जिन पर बलात्कार, हत्या, डकैती के आरोप हैं, वो बड़े थम्पिंग मेजॉरिटी चुनाव जीत के आते हैं, पार्टियों से जीत के आते हैं। भाई बृजभूषण शरण सिंह पर सारे आरोप तय हो गए, लेकिन उनका बेटा जीतने की पूरी संभावना है वहां से। अभी कहा जा सकता है वो तो अपराधी नहीं है, ठीक है, लेकिन बेटा भाई उसमें ताकत तो पीछे बृजभूषण जी की, बृजभूषण शरण सिंह की लगेगी ना, प्रचार वही कर रहे हैं तो जीत जाएंगे चुनाव।
हैं? हम्म, प्रचार वही कर रहे हैं।
कोई क्यों? क्योंकि वोटर जो है उसके लिए ये मुद्दा नहीं है, उसके लिए मुद्दा मुद्दे कुछ और होते हैं जब वोट डालने जाता है। ये बड़ी विडंबना है, ये दुर्भाग्य है हमारे समाज का कि वोट डालते समय हम हिंदू हो जाएंगे, हम मुसलमान हो जाएंगे, हम ब्राह्मण हो जाएंगे, हम ठाकुर हो जाएंगे, हम यादव हो जाएंगे, हम दलित हो जाएंगे, हम फलां ये हो जाएंगे, उस वक्त हम नागरिक नहीं रहेंगे। भारतीय नागरिक छोड़ के हम सब हो जाते हैं वोट डालते समय। ये जो समस्या है ये कहीं ना कहीं ये बड़ी दिक्कत होती है। इसीलिए मैं कहता हूं बार बार कि समाज के जो दोहरे मानदंड हैं, जो पाखंड है जो राजनीतिक दलों का, वो सबसे बड़ी समस्या है। नैतिकता की बात करने का अधिकार सिर्फ उसको है कि पहला पत्थर वो मारे जिसने पाप न किया हो, जो पापी न हो।
क्या हो, पापी ना हो। बिल्कुल, अगर देखा जाए तो जैसा कि मैंने बीच में भी कहा कि इस वाले मामले में महिला सुरक्षा के दावे करते हुए और सभी पॉलिटिकल पार्टीज एक ही स्टेज पर नजर आती हैं, दावे जरूर करती हैं लेकिन मामले सभी पार्टियों में नजर आते हैं। तो वही कि हमाम में सब नंगे वाली बात जो मैं अभी कह रही थी। बहरहाल पच्चीस मई को दिल्ली में वोटिंग है। swati maliwal का जो मामला है निश्चित तौर पर थोड़ा प्रभाव डालेगा, जैसा कि हमारे तमाम वरिष्ठ पत्रकारों ने कहा, लेकिन चूंकि arvindkejriwal के साथ जो वोटर्स हैं वो लाभार्थी कैटेगरी वाले ज्यादा हैं, तो शायद बहुत ज्यादा उनको नुकसान ना भी हो।
महिला के साथ इस तरीके के मामले पर एक सुर में हमारे सभी मेहमानों ने कहा है कि पूरी तरह से निंदनीय मामला है और इसकी निंदा भरसक होनी चाहिए। साथ ही साथ फ्रंट पर आकर Kejriwal को या बड़े नेताओं को ये बात कहनी चाहिए कि हाँ, मामला जैसा भी था, आ, कुछ जो भी बात रही हो वही हो, हालांकि दोनों तरफ से एफआईआर जरूर हो चुकी है। ये मामला सियासी माहौल में कितना तूल पकड़ता है ये देखने वाली बात होगी, लेकिन पिछले तीन चार दिनों से लगातार swati maliwal के मामले पर आम आदमी पार्टी की, arvindkejriwal की, बड़े नेताओं की, संजय सिंह की जैसे लोगों की लगातार किरकिरी हो रही है, इसमें कोई संदेह नहीं है। बहुत शुक्रिया हमारे तमाम मेहमानों का, दर्शकों के सामने अपने विचार हर पहलू रखने के लिए। आप सबका भी बहुत धन्यवाद इस कार्यक्रम को देखने के लिए, पसंद करने के लिए। सत्ता का संग्राम हमारा चुनावी रथ जमीन पर है और आप उसके साथ जरूर जुड़िए, अपनी बातें रखिए। कार्यक्रम उसमें बहुत सारे होते हैं, आप उनके साथ जरूर बातचीत करिए। बहुत शुक्रिया, बहुत धन्यवाद।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।